हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं सुमिता और मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और आज कल हमने स्टार्ट करा था सीटेट के लिए साइकोलॉजी मैंने स्टार्ट करी थी और आज हम इसका जो है सेकंड टॉपिक जो है वो स्टार्ट करते हैं। देखिए ये सीटेट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इनको मैं बहुत ही डिटेल में पढ़ाऊंगी, जिससे कि ये नहीं है कि हमने एक ही टॉपिक में सारी चीजें जो है समेट दी और खत्म हो गया, नहीं, क्योंकि सीटेट में देखिए पेडोलॉजी भी आती है और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आते हैं थ्योरी में से, तो हमें जो है सीडीपी को जो है बहुत ही डिटेल में अगर हम पढ़ेंगे तभी हम उसमें अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो कल हमने पढ़ा था जो टॉपिक, उसका नेक्स्ट आज टॉपिक है आपका अभिवृद्धि एवं विकास। आज देखिए ये टॉपिक जो है इससे काफी क्वेश्चंस बनते हैं और ये काफी बड़ा है, इसलिए मैं इसके काफी पार्ट्स में इसको डिटेल में पढ़ाऊंगी। आज इसके बारे में हम बेसिक इंफॉर्मेशन लेते हैं, अभिवृद्धि एवं विकास, इसमें क्या डिफरेंस है और इसमें किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, तो इसके बारे में हम पूरी जानकारी लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। देखिए सबसे पहले क्या है अभिवृद्धि एवं विकास। देखिए वृद्धि और विकास क्या है। देखिए अगर कहा जाए तो अभिवृद्धि और विकास को एक ही जैसा माना जाता है, पर दोनों में बहुत ही डिफरेंस होता है। कैसे दोनों में अंतर होता है? देखिए दोनों को ही बढ़ने की अवस्था से माना जाता है, लेकिन विकास जो होता है वो जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया होती है और जो वृद्धि होती है वो एक समय तक ही होती है। कैसे? देखिए विकास जो है व्यक्ति का गर्भावस्था से ही स्टार्ट हो जाता है और गर्भावस्था से स्टार्ट होकर उसका जीवन पर्यंत व्यक्ति का किसी न किसी तरीके से विकास होता ही रहता है। अभिवृद्धि यानी कि वृद्धि क्या होती है, कुछ समय बाद जो है वृद्धि रुक जाती है। तो इनमें दोनों में यही डिफरेंस होता है। बेसिक सा क्या है, देखिए विकास में क्या होता है, जब बच्चा जन्म लेता है यानी कि जब वह भ्रूण अवस्था से होता है तब उसका विकास होता है और वृद्धि दोनों होती है। धीरे धीरे जब वो शैशवावस्था में आता है, किशोर अवस्था में आता है और आपका शैशवावस्था, बाल अवस्था, किशोर अवस्था, प्रौढ़ अवस्था, जब इन अवस्थाओं से वह पार होता है तो इन अवस्थाओं में व्यक्ति का अलग अलग तरीके से जो है आपका विकास होता रहता है। पर वृद्धि क्या होती है, वृद्धि जो है किशोर अवस्था तक एक आपकी एज लिमिट होती है, वहां तक आपकी वृद्धि होती है और फिर वृद्धि होनी बंद हो जाती है। तो वृद्धि का मतलब यहाँ पर माना जाता है कि जैसे कि बच्चा बड़ा होता है उसकी शारीरिक वृद्धि, शरीर से यानी कि उसके हाथ पैर, उसके अंगों का बढ़ना, उसके आकार का बढ़ना, उसका आवाज में परिवर्तन होना, तो ये सारी उसकी जो होती है वो वृद्धि में माना जाता है। और विकास जो होता है वो मानसिक विकास होता है, जो एज के हिसाब से बच्चों का विकास होता रहता है। तो यहाँ पर अभिवृद्धि और मैंने बताया है आपको विकास जो है एक बहुमुखी प्रक्रिया होती है, विकास में कई चीजें होती हैं। ये टॉपिक बहुत ही अच्छा टॉपिक है और इसके बारे में मैं वन बाय वन एक दिन जैसे कि वृद्धि का, दूसरा आपका विकास का वीडियो अपलोड करूंगी, जिसमें आपको काफी अच्छे से डिटेल में आपको इसके बारे में बताऊंगी। आज बेसिक सी इंफॉर्मेशन है इस वीडियो में और आपको जो डेफिनेशंस हैं, जो क्वेश्चंस हैं वो भी एक वीडियो में बना के डालूंगी। तो आज देखिए क्या है कि विकास एक बहुमुखी प्रक्रिया होती है।
शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन में बालक का केवल बौद्धिक पक्ष ही नहीं बल्कि उसके व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास के लिए बच्चे का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास होना जरूरी होता है। देखिए क्या होता है, शिक्षा मनोविज्ञान में क्या होता है कि बच्चे का व्यवहार का जो है निरीक्षण किया जाता है, उसके व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है। तो उसके लिए किसी भी टीचर को उसका बच्चे का जो है उसकी शारीरिक क्षमता कैसी है, उसकी मानसिक क्षमता कैसी है, वो संवेगात्मक रूप पे कैसा है, भावात्मक रूप पे कैसा है, उसका सामाजिक यानी कि उसका इन्वायरमेंटल कैसा है, तो ये सारी चीजें टीचर्स को जो है एक बच्चे के अंदर बच्चे के बारे में जानकारी होनी चाहिए, जिससे कि हम बच्चे को समझने में हमें हेल्प मिलती है। तो ये सारी चीजें जो है शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत आती हैं और ये विकास का ही एक पार्ट होती है। दूसरा, हरलॉक जो मनोवैज्ञानिक हैं उन्होंने इसके बारे में एक डेफिनेशन दी है कि विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं। देखिए जब क्या होता है कि जब हम बड़े होते हैं, जैसे कि जब हम छोटे होते हैं तब हमें इतनी नॉलेज नहीं होती है, लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं और हमारा विकास होता है तो काफी चीजें हम नई नई सीखते हैं। तो यहाँ पे हरलॉक ने यही बताया है कि जब विकास व्यक्ति के अंदर विकास होता है तो उसके अंदर नवीन विशेषताएं यानी कि नवीन यानी कि नई नई क्वालिटीज आती हैं और नई नई योग्यताएं प्रकट होने लगती हैं। दूसरा मनोवैज्ञानिक फ्रैक हैं, उन्होंने बताया कि अभिवृद्धि को उन्होंने कोश की वृद्धि के अर्थ में प्रयोग किया। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन देखिए ऐसे भी बनता है कि कोश की वृद्धि के रूप में किस मनोवैज्ञानिक ने अभिवृद्धि को बताया, तो यहाँ पे जो है वो फ्रैक है। तो इसी तरीके से छोटी छोटी थ्योरी में कुछ कुछ क्वेश्चंस इस तरीके के बन के आते हैं जिनको मैं डिटेल में आपको बाद में बताऊंगी। तो इन्होंने कोश के वृद्धि के अर्थ में प्रयोग किया था। इनके अनुसार शरीर और व्यवहार के किसी भी पहलू में जो परिवर्तन होता है, यानी कि व्यक्ति के या फिर बच्चे के किसी भी शरीर में या उसके व्यवहार में किसी भी तरीके का जो परिवर्तन होता है यानी कि चेंजिंग होती है, उसे अभिवृद्धि कहते हैं। और समय दृष्टि से व्यक्ति में यानी कि आगे आने वाले समय में जैसे जैसे समय बढ़ता है और व्यक्ति के व्यक्तित्व में जो परिवर्तन होता है, व्यक्ति में जो परिवर्तन होता है उसे विकास कहते हैं। ये फ्रेक की डेफिनेशन है। उन्होंने अपनी तरीके से अभिवृद्धि और विकास में डिफरेंस बताया था। तो विकास क्या है? विकास शरीर के गुणात्मक परिवर्तनों का नाम है कि देखिए जैसे जैसे विकास, जैसे शरीर बढ़ता है और उसका जो है विकास होता है तो विकास को जो है गुणात्मक परिवर्तन माना गया है। दूसरा, विकास परिवर्तन की ओर संकेत करता है। जैसे कि अब हम मान लीजिए जब हम छोटे थे तब हमें बहुत सारी चीजें नहीं आती थी, लेकिन सब जब हम बड़े हो जाते हैं, हम परिपक्व हो जाते हैं, बहुत सी चीजें हमें सीख लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए पहले हम बचपन में कूदते थे या फिर जो भी आ, काम करते थे, लेकिन बड़े जब हम हो जाते हैं तो हमें इतनी अकल आ जाती है कि भाई हमें ये काम नहीं करना, तो कहीं ना कहीं हमें वो चेंजिंग हो जाती है, यानी कि हमें परिवर्तन होता है। और जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है और हमारा विकास होता है तो काफी चीजें जो हम पहले करते थे वो हम करना बंद कर देते हैं, क्योंकि भाई हमें ये लगता है कि अब हम चेंज हो गए हैं या फिर अब हम बड़े हो गए हैं। तो हमारे अंदर जो चेंज आता है वही एक हमारे तरीके से हमारा विकास होता है। फिर क्या होता है, विकास में एक निश्चित क्रम होता है। विकास जो है एक निश्चित क्रम के हिसाब से ही होता है। जैसे जैसे पर्सन जो व्यक्ति जो है, बालक जो है बड़ा होता है, उसकी सोचने समझने की शक्ति बढ़ती है, तो उसका जो है एक निश्चित क्रम से विकास होता चला जाता है। अभिवृद्धि और विकास के साथ ही व्यक्ति में परिपक्वता आती है। जब व्यक्ति यानी कि पूर्ण रूप से बड़ा हो जाता है, अपनी पूरी तरीके से परिपक्व हो जाता है, उसका विकास हो जाता है, तभी उसमें जो है परिपक्वता आती है, यानी कि चीजों को समझने की वह हर तरीके से जो कोशिश करता था उसको समझने लगता है और वह परिपक्व हो जाता है। तो ये थी एक बेसिक सी नॉलेज आपके विकास और अभिवृद्धि की। अब ये टॉपिक जो है वो काफी बड़ा है, इसको मैं कल जो है स्टार्टिंग करूंगी अभिवृद्धि से, आपको डिटेल में अभिवृद्धि के बारे में पढ़ाऊंगी, उसके नेक्स्ट वीडियो में आपको विकास के बारे में पढ़ाऊंगी और उसके बाद में इनमें से कौन से क्वेश्चंस आते हैं, किस तरीके के सीटेट में या टेट में एग्जाम में हमें क्वेश्चंस मिलते हैं, उन क्वेश्चंस के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो बस आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि क्योंकि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं ऑलमोस्ट बहुत सारे उसमें स्टूडेंट नहीं हैं, लेकिन बस आप लोग अगर ऐसे जगह पे शेयर करेंगे वीडियो को जहाँ पे स्टूडेंट हैं, तो वहां पे आप शेयर करेंगे तो सीटेट की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनको काफी हेल्प मिल जाएगी। कोशिश मेरी पूरी यही रहेगी कि इस वीडियो से जो है काफी लोग कुछ अच्छे से सीखें। और बस आपको अच्छा लगा हो तो बस मुझे comment बॉक्स में बताइएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर जरूर करिएगा। Bye bye.